Hey guys welcome back to my YouTube channel it's me Shreshtha so guys आज के व्लॉग में मैं शेयर करने वाली हूँ कि मैं अपने एग्ज़ाम से एक दिन पहले किस तरह पढ़ाई करती हूँ जब मैंने अपने सिलेबस नहीं कंप्लीट करा हुआ होता। लाइक like, कल है मेरा इंग्लिश का एग्ज़ाम पीटी टू एग्ज़ाम है तो कल इंग्लिश का मेरा एग्ज़ाम है एंड आज इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि मैं कैसे पढ़ने वाली हूँ। चार चैप्टर हमारे इंग्लिश में लिटरेचर में आ रहे हैं एंड कुछ you know दो तीन टॉपिक्स ग्रामर में आ रहे हैं। ग्रामर तो यार मैं साथ साथ वैसे भी टीचर के कर लेती हूँ, ज़्यादा मुझे नहीं पता है उन चैप्टर्स के बारे में। तो ऑफकोर्स मैं अभी बैठ के यूट्यूब पे वीडियो लगाने वाली हूँ, पूरी वीडियो से मैं समझने वाली हूँ कि तो सबसे पहले मैं अपना टेबल का सेटअप करने वाली हूँ, उसके बाद मैं पढ़ाई करने वाली हूँ। तो चलो let's get into the vlog
Okay so guys ये क्लिप्स हैं फोर नवंबर 2024 की। तो व्लॉग में बढ़ने से पहले सबसे पहले ये किचन देखवा रही कितना क्यूट है। ये ना बेसिकली अगर तुमने मेरा प्रीवियस व्लॉग देखा हो तो उसमें मैंने बताया था कि मैं इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन के लिए गई थी। तो यार उसमें ना लाइक लास्ट में ना सबको ये कीचन काइंड ऑफ़ थिंग दी गई थी, जो कि काफ़ी ज़्यादा मेरे को क्यूट लगी। तो मैंने सोचा यार मैं अपने you know pouch में लगा लेती हूँ ये बेसिक इंस्टैक्स का जो you know camera होता है उसके लिए मतलब वैसा सा ही थोड़ा इसका लुक था। एनीवेज मैं बताती हूँ यार, आज ना लाइक जैसे ही मैं चार तारीख को सुबह उठी एज you all know तीन तारीख को जो था भाई दूज था तो उस दिन मैंने व्लॉग नहीं बता, बनाया क्योंकि everything went so fast like यार ये मेरे साथ ना हर फेस्टिवल में होता है कि सारी चीज़ें बहुत जल्दी हो जाती है और एक एक चीज़ को रिकॉर्ड करना मैं भूल जाती हूँ। बेसिकली भाई दूज में मैं इतनी ज़्यादा प्रोडक्टिव नहीं थी क्योंकि ऑब्वियसली यार हम ना मतलब पहले से ही थकी हुई थी मैं बहुत ज़्यादा। But let me tell you कि यार क्या हुआ लाइक थर्ड नवंबर के बाद मैं अपनी नानी के घर गई थी, वहाँ पे भाई दूज बनाया एंड then उसके बाद हम उसी दिन घर आ गए थे वापस। एंड फिर मेरे को पता था यार मेरे पास सिर्फ़ एक दिन है और पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है। ग्रामर का जो सिलेबस है ना यार वो ऑलरेडी हाफ़ ईयरली में आ चुका था तो मेरे को वो आता था। जो मेन टेंशन थी वो थी लिटरेचर की और लिटरेचर ही सबसे ज़्यादा बोरिंग है क्लास एलेवेंथ की let me tell you like according to me मेरे को बहुत ज़्यादा बोरिंग लगती है क्लास इलेवेंथ की इंग्लिश लिटरेचर बेसिकली ग्रामर तो अच्छी है यार ग्रामर समझ आ जाती है बट लिटरेचर नहीं आती है। बट दिल पर पत्थर रख के पेपर तो था, करना तो था तो मैं बैठ गई करने। सबसे पहले मैंने क्या करा, अपनी डायरी में ना यार लिख लिया कि कौन से कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं। उसके बाद बैठ गई, ये दो बुक है हॉर्नबिल और स्नैपशॉट बेसिकली ना चार चैप्टर्स आ रहे थे, जिसमें से ना you know बारह मार्क का पूरा लिटरेचर पार्ट था। एंड ऑफ़ कोर्स तीन तीन मार्क के सब कुछ बेसिकली तीन तीन मार्क के सारे चैप्टर थे। एंड अब मैं बताऊँ यार, मेरे को सबसे ज़्यादा जो बोरिंग चैप्टर लगा ना, वो लगा डिस्कवरिंग टूट मेरे को सही बता रही हूँ, मेरे को नहीं समझ आया वो बट एनी वेज तुम बताना तुम्हें अगर क्लास इलेवेंथ में तो तुम्हें लिटरेचर का कौन सा चैप्टर सबसे ज़्यादा बोरिंग लगता है? मैंने सबसे पहले यही उठाया और ये मेरे को इतना बोरिंग लगा। लाइक like, इसी में मेरा you know लाइक दो आधा घंटा बेसिकली आधे से एक घंटा मेरे को एक इसके लिए वीडियो ढूँढने में निकला। एंड इंग्लिश के लिए अगर मैं एक बेस्ट टिप देना चाहूँ ना तो यार एनिमेटेड वीडियोस से पढ़ा करो। Animated videos are the best. मतलब अगर तुम्हें इंग्लिश पढ़नी है क्लास 11th की, क्योंकि जैसे कि हमें पता है बहुत अजीब सी है, बहुत बोरिंग है बेसिकली, तो इसलिए ना यार हमेशा ना एक एनिमेटेड वीडियो लगा के रखो ताकि तुम डिस्ट्रैक्ट ना हो। बट मेरे साथ क्या हो रहा था, मेरे को ये चैप्टर बिल्कुल भी इंटरेस्टिंग नहीं लग रहा था, तो मैं ईजीली डिस्ट्रैक्ट हो रही थी। हर दो मिनट में मेरे हाथ में फ़ोन आ रहा था, तो वैसी वाली चीज़ है। बट I know ये सिर्फ इंग्लिश के एग्ज़ाम में ही हो रहा है, अगली बार नहीं होगा। जब तुम ये वीडियो देख रहे हो, मैं अपना एग्ज़ाम दे के आ चुकी हूँ एंड फिफ्थ नवंबर को मेरा एग्ज़ाम था एंड अभी मैं एग्ज़ाम दे के आ गई हूँ एंड आते ही मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। बेसिकली ना यार मैं पूरे दिन में ना लाइक इस दिन जब मैं ये वीडियोस रिकॉर्ड कर रही थी, पूरे दिन में मैंने सिर्फ you know ज़्यादा से ज़्यादा बहुत कम पढ़ाई करी थी, क्योंकि I don't know why, because I was finding literature very boring. तो मैंने लाइक तीन बजे तक, साढ़े तीन बजे तक मैंने पढ़ाई करी थी, उसके बाद मैं सो गई थी। एंड you know मेरे को लाइक बेड टेबल पे ही बैठे बैठे बहुत ज़्यादा नींद आ रही थी, तो मैंने इसे हेड डाउन करके लेटी हुई थी। एंड गेस what, मेरी आँख खुली छः बजे। इसलिए फिर मैंने ना फटाफट से बैठ गई थी रात को इज्जत से और काम करने लग गई थी, क्योंकि मेरे को पता था यार, क्योंकि मैंने बहुत टाइम वेस्ट कर दिया है। ऐसा let me know कि तुम्हारे साथ भी ऐसा होता है कभी या नहीं, बट मेरे साथ बहुत ज़्यादा ऐसा होता है कि यार मैं ना मतलब कुछ बोरिंग चीज़ पढ़ने बैठती हूँ ना तो मैं टेबल पे ही बैठी बैठी सो जाती हूँ। बहुत कम होता है, रेयरली होता है, बट हाँ होता ज़रूर है मेरे साथ अगर मेरे को कोई बोरिंग चीज़ मिलती है तो ना। मैंने यार बेसिकली ना इस वीडियो के अंदर मैंने दो चैप्टर पहले कंप्लीट करे थे। पहली तो एक पोएम थी the voice of the rain, like voice of the rain, and दूसरा था वो टूट वाला चैप्टर, वो मैंने आधा ही पढ़ा था इस वीडियो के अंदर। रात को बैठ के मैंने उसको पूरा कंप्लीट करा था, क्योंकि यार वो बहुत ज़्यादा मेरे को बोरिंग लग रहा था। साथ ही साथ अगर तुमने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ यार कर दो, क्योंकि उससे मेरे को काफ़ी ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है और वीडियोस बनाने के लिए। साथ ही साथ मेरी वीडियोस तुम्हें मोटिवेट करती हैं to study and to make your parents proud. तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि अब मैं कोशिश करने वाली हूँ कि लॉन्ग व्लॉग्स भी रेगुलर हों। I know काफ़ी टाइम से ना you know short videos से मैं बहुत ज़्यादा रेगुलर रहती हूँ, क्योंकि यार शॉर्ट वीडियोज़ में ना मेरे को बहुत कम टाइम लगता है, बट लॉन्ग वीडियो में प्रॉपरली वॉइस ओवर करना, सब कुछ अच्छे से पढ़ाई करते हुए दिखाना तुम्हें, वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। But now I am going to try my best कि यार वो अच्छे से मैं पूरा करूँ। तो बेसिकली ना मेरे को कमेंट सेक्शन में अभी जाके बताओ कि अगर तुम क्लास 11th के हो तो तुम्हारे पी टी टू एग्जाम्स आ गए हैं या नहीं आए हैं। Like you know I don't know why यार हमारे स्कूल वालों ने जस्ट you know festival के बाद ही पेपर रख दिए हैं। बट एनीवेज अब पेपर है, पढ़ना पड़ेगा। Next is my psychology exam. So yes guys, that is it for the today's video, and I hope you guys enjoyed watching today's video. If you really did so, then do not forget to like, share, comment and also subscribe to my channel, because it really motivates me a lot to make these types of new videos. हम मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.